Hello, good morning to all of you. बेटा आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास टेन चैप्टर थ्री के एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर थर्ड का फिफ्थ पार्ट। आपने पिछली वीडियोस में देखा होगा कि पिछला पोर्शन हमारा सारा कंप्लीट हो रखा है यहाँ तक, ठीक है। आज हम नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आप सारे अपने कॉपी और पेन को निकाल लीजिए। क्वेश्चन है आपका, a fraction become nine by eleven. अपनी बुक सामने रखना बेटा। If two is added to both the numerator and denominator, if three is added to both the numerator and denominator, it become five by six. Find the fraction. तो क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रैक्शन का, ठीक है। तो क्वेश्चन को आप प्रॉपर बुक से रीड कर लीजिएगा, मैंने आपको यहाँ पे रीड करके बता दिया है। अब इसके हिसाब से हम करते हैं। देखिए फॉर एनी फ्रैक्शन, किसी भी फ्रैक्शन के लिए बेटा हमारे पास दो चीजें होनी जरूरी होती है, ठीक है। लेट न्यूमरेटर, सबसे पहले हमारे पास न्यूमरेटर होना जरूरी है, तो न्यूमरेटर को लेट करेंगे x and denominator equal to y. हमने न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को लेट कर लिया एक्स एंड वाई, ओके। तो बेटा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मिला के हमारे पास एक चीज बनती है, इसको हम बोलते हैं फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं हम लोग? फ्रैक्शन। फ्रैक्शन हमारे पास क्या हो गया? एक्स बाय वाई। फ्रैक्शन आ गया बेटा आपका एक्स बाय वाई। अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या बोला गया है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें बोला गया है a fraction become nine by eleven. तो देखिए बेटा पहले फ्रैक्शन को लिखिए एक्स बाय वाई, कह रहा है fraction become nine by eleven, एक फ्रैक्शन नाइन बाय इलेवन बन जाता है, ओके। कब बनता है नाइन बाय इलेवन? कंडीशन क्या है इसमें? If two is added to both numerator and denominator, if two is added to both, ये आपका न्यूमरेटर वाला पार्ट होता है, ये आपका डिनोमिनेटर वाला पार्ट होता है। कहता है न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में अगर दो दो ऐड कर लें तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ये आपका फ्रैक्शन नाइन बाय इलेवन बन जाएगा। क्लियर है? तो देखिए अब यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, क्या करते हैं बेटा, cross multiply, okay, cross multiply करेंगे तो ये वाला पार्ट इससे मल्टीप्लाई होगा क्योंकि हमें किसमें कन्वर्ट करना है इसको, linear equation में। तो देखिए eleven x plus two equal to nine y plus two, okay, eleven x plus two, eleven nine plus two. तो देखिए आपका eleven x plus twenty two, eleven x plus twenty two equal to nine y plus eighteen, nine y plus eighteen. Clear? तो देखिए आपके पास आ जाएगा बेटा, ये आपके हम क्या करेंगे, eleven x equal to nine y plus eighteen minus twenty two, हम ट्वेंटी टू को साइड ले गए आपके, आपके राइट हैंड साइड की तरफ, उसका साइन क्या हो गया आपका, प्लस से माइनस आ गया। क्या हो गया बेटा, प्लस से माइनस आ गया। तो देखिए आपका क्या हो जाएगा, eleven x equal to nine y minus four. देखिए eighty eight, eighteen minus twenty two आपका क्या बनेगा, माइनस फोर बन जाएगा। क्लियर है? तो आपकी देखिए एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी nine y minus four by eleven, nine y minus four by eleven हमारे पास है, किसकी वैल्यू आ गई हमारी, एक्स की वैल्यू आ गई। क्लियर है? इसको हम बॉक्स में सेव कर लेते हैं। क्लियर है?
अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एक इक्वेशन बन गई है यहाँ से। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरी इक्वेशन पे काम करते हैं। अब कहा गया if three is added to both numerator and denominator. क्या बोला गया बेटा आपको, इसमें बोला गया है कि आप अगेन आपने करना है x by y, x by y. अब कह रहा है कि three added to both numerator and denominator. अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में थ्री ऐड कर दें, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में क्या करें बेटा, अगर थ्री ऐड कर दें तो क्या होगा, it becomes five by six. क्या बन जाएगा ये आपका, ये आपका फाइव बाय सिक्स बन जाएगा। कितना बन जाएगा आपका, फाइव बाय सिक्स। तो देखिए सिक्स को यहाँ पे करेंगे six x plus three equal to five y plus three. क्या किया हम लोगों ने, हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। क्या करा बेटा हम लोगों ने, क्रॉस मल्टीप्लाई किया। तो देखिए सिक्स एक्स हो जाएगा आपका plus eighteen equal to five y plus fifteen, five y plus fifteen. Clear है? तो देखिए बेटा आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, six x equal to five y plus fifteen, okay, और ये आपका एटीन है, एटीन को आप उस साइड ले जाइए, माइनस एटीन। क्लियर? तो six x equal to five y, eighteen minus fifteen आपका कितना आ गया, एटीन माइनस फिफ्टीन सॉरी आपका कितना आ गया, थ्री आ गया। कितना आ गया, नेगेटिव ऑफ थ्री आ गया, नेगेटिव ऑफ थ्री आ गया हमारे पास। क्लियर है बेटा, कोई दिक्कत यहाँ तक? ठीक है, सब समझ आ रहा होगा। अब देखिए इसमें क्या करना है, हमारा कौन सा है, using substitution method, using, using substitution method. आप कौन सा मेथड इस्तेमाल करेंगे, सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो इस मेथड में क्या है बेटा, इसको लेट कर लेते हैं वन, इसको लेट कर लेते हैं हम लोग टू। क्लियर है, इसको हमने वन लेट किया, इसको हमने टू लेट किया है। ओके, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। अब क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे जो x की वैल्यू है, जो हमारे पास x की वैल्यू है, इस x की वैल्यू को यहाँ पुट करेंगे। किसमें पुट करेंगे, इस वाले इक्वेशन में पुट करेंगे। तो हम करेंगे put x in equation two. X को किसमें पुट करेंगे, इक्वेशन टू में पुट करेंगे। किसमें पुट करेंगे बेटा, इक्वेशन टू में। देखिए सिक्स एक्स की वैल्यू क्या हमारे पास बेटा, nine y minus four by eleven equal to five y minus three. Clear, five y minus three. तो देखिए यहाँ पे अगर हम देखें सिक्स को अंदर मल्टी नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर वाई, सिक्स फोर जा twenty four divide by eleven equal to five y minus three by one, five y minus three by one. Clear. अब देखिए अगेन यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करते हैं यहाँ पे, cross multiply, cross multiply. Clear है, हमने यहाँ पे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद अगर आप देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे आ जाते हैं, तो इससे देखिए ये वन मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, fifty four y minus twenty four into one into one equal to किसके इक्वल होगा आपका, देखिए फाइव वाई माइनस थ्री है, ये किससे मल्टीप्लाई होगा, इलेवन से, eleven into five y minus three. Clear.
कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ तक सारी चीजें क्लियर होंगी आप लोगों को? ओके, अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, fifty four y minus twenty four equal to fifty five y minus thirty three, fifty five y minus thirty three. तो देखिए बेटा, देखिए थर्टी थ्री को हम इधर लेफ्ट हैंड साइड में लाएँगे और फिफ्टी फोर को राइट हैंड साइड में ले जाएँगे। ओके, थर्टी थ्री को हम इस साइड लाते हैं और फिफ्टी फोर को उस साइड ले जाते हैं। तो दोनों का देखिए जब हम इनके साइड्स को चेंज करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएँगे बेटा, यहाँ पे चेंजिंग ऑफ साइन, किसका चेंज हो जाएगा, साइन का चेंज आएगा। क्लियर है? तो देखिए आपका thirty three, thirty three minus twenty four equal to fifty five y minus fifty four y, fifty five y minus fifty four y. Clear? तो देखिए आपका कितना हो जाएगा, आपका यहाँ पे नाइन आ जाएगा, ठीक है, और आपका यहाँ पे y आ जाएगा। तो y की वैल्यू क्या आ गई आपकी, y की वैल्यू आपकी नाइन आ गई। Y की वैल्यू क्या आ गई आप लोगों की, नाइन आ गई। अब देखिए y की वैल्यू को आप कहाँ पुट करेंगे, आपका मन करता है तो आप टू में पुट करिए, आपका मन करता है आप वन में पुट करिए, जहाँ आपका मन करता है आप वहाँ पे वैल्यू को पुट करिए। तो देखिए हम क्या करेंगे, put value of y, value of y in equation, in equation first, किसमें पुट करेंगे हम, इक्वेशन फर्स्ट में इसको हम क्या कर रहे हैं बेटा, यहाँ पे पुट कर रहे हैं, इसको क्या कर रहे हैं यहाँ पे पुट करते हैं। तो आपके x equal to nine y minus four divide by eleven, clear. तो आप देखिए x की वैल्यू क्या होगी, नाइन, y आपका nine minus four by eleven. तो देखिए बेटा x equal to eighty one minus four, eighty one minus four, eighty one minus four कितना आ जाएगा बेटा, seventy seven, seventy seven by eleven. तो आपका कितना हो जाएगा, कट हो गया, आपका कितना आ जाएगा सेवन। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा आपकी, एक्स की वैल्यू आपकी लोगों की आ गई सेवन। कितनी वैल्यू आ गई आपकी, सेवन आ गई। अब आपका एक्स आ चुका है, आपका क्या आ चुका है, एक्स आ चुका है, और आपका क्या आ चुका है बेटा, आपका वाई आ चुका है। दो वैल्यू आपकी फाइंड आउट आपने कर ली है, एक्स और वाई। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था, फाइंड द फ्रैक्शन। हमसे पूछा गया था फ्रैक्शन बताइए, फ्रैक्शन क्या होगा, ठीक है। तो फ्रैक्शन आपका क्या होता है बेटा, आपका एक्स बाय वाई। फ्रैक्शन क्या होता है हमारे पास, x by y. Now fraction, now fraction equal to x by y. Fraction हमारे पास क्या है, एक्स बाय वाई, और एक्स कितना निकला है, एक्स निकला हमारे पास सेवन, और वाई कितना निकला हमारा नाइन। ये हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर हो गया। क्लियर हो गया हमारे पास क्या बेटा, यहाँ पर रिक्वायर्ड आंसर आ गया। समझ आ गई आपको बातें, बातें समझ आई है ना आपको, ठीक है। तो देखिए इसको दोबारा एक बार रीड करते हैं, समझते हैं। तो क्वेश्चन में हमें बोला गया था बेटा यहाँ पे क्या आपका कोई फ्रैक्शन है, क्या है बेटा आपके पास यहाँ पे, यहाँ पे आपका एक फ्रैक्शन है। तो फ्रैक्शन में देखिए हमने फ्रैक्शन लेट किया एक्स बाय वाई। हमने क्या फ्रैक्शन लेट किया, फ्रैक्शन को एक्स बाय वाई लेट कर लिया। क्लियर है। जब हमने फ्रैक्शन लेट किया एक्स बाय वाई तो हमने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना स्टार्ट किया। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें क्या बोला गया था कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में अगर टू ऐड करें, if two is added to numerator and denominator fraction become nine by eleven, fraction nine by eleven बन जाता है। तो हमने इस तरह लिख लिया। अब देखिए आप डायरेक्ट इस तरह सॉल्व कर नहीं सकते, तो इससे हमने क्या करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करा, सॉल्व किया और we get the value of x. Question raise होता है सर क्या मैं वाई की वैल्यू भी निकाल सकता हूँ? बेटा आप वाई की भी निकाल सकते हैं, आप एक्स की भी निकाल सकते हैं, जैसा आपका मन करे। क्लियर है।
इसके बाद देखिए हम लोगों ने क्या करा यहाँ पे, x प्लस थ्री सेकंड में कहा था if you added three numerator and denominator, अगर न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में थ्री ऐड करते हैं तो fraction will become five by six. Fraction क्या बन जाता है आपका फाइव बाय सिक्स। तो देखिए सिक्स यहाँ मल्टीप्लाई, फाइव यहाँ मल्टीप्लाई, सॉल्व कर लिया आपका क्या है six x equal to five y minus thirteen. Clear है, ये आपकी इक्वेशन टू आ गई। फिर हमने आपके पास देखिए सब्स्टिट्यूशन मेथड का यहाँ पे इस्तेमाल करना था, इसीलिए हमने ये किया है, अदरवाइज यहाँ पे हम नॉर्मल इक्वेशन बना सकते थे नाइन वाई को इधर ले जाके। क्लियर है, तो हम क्या करेंगे, x को हमने किसमें पुट किया, x को हमने पुट किया इक्वेशन टू में, x को हमने इक्वेशन टू में पुट किया और x कहाँ है हमारे पास, x ये रहा हमारे पास। जब हमने इक्वेशन टू में पुट किया तो six nine y minus four by eleven equal to five y minus three, तो x की वैल्यू आ गई यहाँ पे। जब हमने सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद हम इसे क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई हम लोगों ने किया, यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर लिया। जब इधर आ गए तो आपके पास देखिए फिफ्टी फोर, आपके पास देखिए fifty four minus fifty four y minus twenty four equal to eleven को मल्टीप्लाई किया, eleven five y minus three, तो इलेवन फाइव से कितना हो जाएगा बेटा आपका fifty five y minus thirty three. तो देखिए आप थर्टी थ्री इधर आ जाएगा, thirty three minus twenty four, fifty five minus y, fifty four y. Y की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, वाई की वैल्यू आपकी आ गई नाइन आ गई। वाई की वैल्यू कितनी आ गई आपकी बेटा यहाँ पे नाइन आ गई है। तो हम क्या करेंगे, y की वैल्यू को फर्स्ट में पुट करेंगे। Y की वैल्यू किसमें पुट करेंगे, फर्स्ट में। अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि सर क्या इस वैल्यू को मैं सेकंड में पुट कर सकता हूं? मैं, आप बेटा किसी में ही पुट करिए, आपकी मर्जी है, लेकिन यहाँ पे आपको इजी पड़ जाएगा। तो हमने क्या किया, यहाँ पे जब y था, y की जगह पे हमने नाइन पुट कर लिया, y की जगह पे हमने क्या करा, नाइन पुट कर लिया। नाइन नाइन से आपका eighty one, eighty one minus four आपका seventy seven, seventy seven by eleven आपका कितना आ गया आपका आंसर सेवन आ गया। तो हमारे पास फ्रैक्शन जो हमारा फाइनल आंसर हो गया, फ्रैक्शन हमें निकालना था, फ्रैक्शन हमारा सेवन बाय नाइन बन गया। फ्रैक्शन हमारा क्या बन गया बेटा यहाँ पे सेवन बाय नाइन, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो गया। ओके, आई होप आप लोगों को पूरा का पूरा क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा और आप लोगों ने अपनी कॉपी में इसे नोट किया होगा। आप इसे नोट कर सकते हैं, स्क्रीन को, अ, पॉज कर लीजिए और इसको नोट कर सकते हैं आप लोग। Okay okay now question number three part six. देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का सिक्स पार्ट है। तो बेटा जब भी आपके पास इस टाइप का क्वेश्चन आए, आपकी किस टाइप की प्रॉब्लम है, एज प्रॉब्लम है। कैसी प्रॉब्लम है आपकी, एज प्रॉब्लम है। जब भी कभी इस टाइप का आपके पास क्वेश्चन आए तो आपने बी केयरफुल होकर इस क्वेश्चन को बहुत समझदारी से करना है, क्योंकि क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन को रीड करते हैं, बुक अपने सामने रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है five year hence the age of Jacob will be three times the age of his son. देखिए यहाँ पे दो आपके पास पार्ट, दो आपके, अ, ऑब्जेक्ट्स हैं, एक जैकब है और दूसरा उसका सन है। ओके, आपसे बोला गया five year hence age of Jacob will be three times the age of his son. कह रहा है पांच साल बाद जी जो जैकब की एज होगी वो अपने सन से थ्री टाइम्स हो जाएगी। ओके, आगे लिखा हुआ है फाइव ईयर एगो, पांच साल पहले, फाइव ईयर एगो पांच साल पहले Jacob age was seven times that of his son. Jacob की एज कितनी हो जाएगी अपने सन के सेवन टाइम्स हो जाएंगे। अपने सन की कितनी हो जाएगी बेटा यहाँ पे सेवन टाइम्स हो जाएगी that of his son. What are their present ages, तो उनकी प्रेजेंट एज क्या है, हमें प्रेजेंट एज निकालनी है। तो देखिए पूछा क्या हमसे, present age of Jacob and his son. तो हम लिखेंगे यहाँ पे present age of, Present age of Jacob, present age of Jacob. तो जैकब के प्रेजेंट एज लेट कर लेते हैं बेटा, यहाँ पे एक्स ईयर है, क्या है हमारे पास, एक्स ईयर है। And present age of his son, उसके सन की जो एज है वो कितनी है आपके पास, वाई ईयर है। ये कौन सी एज है, ये प्रेजेंट एज है जो हमारे पास अभी की एज है उनकी। क्लियर है, ठीक है, ये प्रेजेंट एज आ गई उनकी X and Y year. Okay, अब हमसे बोला गया फाइव ईयर हेंस, तो देखिए आफ्टर फाइव ईयर, आफ्टर फाइव ईयर, पांच साल बाद, तो पांच साल बाद हम पहले इनकी एज को निकालते हैं, ठीक है। Age of Jacob, age of Jacob, Jacob की एज क्या हो जाएगी, पांच साल बाद बेटा पांच साल बड़ा हो जाएगा। And age of his son, उसके सन की एज क्या हो जाएगी, उसके सन की एज हो जाएगी वाई प्लस फाइव, उसके सन भी पांच साल बड़ा हो जाएगा। दोनों पांच साल बाद पांच साल बड़े हो जाएंगे, एक्स प्लस फाइव और वाई प्लस फाइव ईयर। क्लियर, कोई दिक्कत? अब देखिए क्वेश्चन ये है, hence the age of Jacob will be three times of his son. पांच साल बाद जैकब की एज अपने बेटे से तीन गुनी रह जाएगी या तीन गुनी हो जाएगी। तो बेटा ध्यान रखना, हम यहाँ क्या पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पे इक्वेशन पढ़ रहे हैं। तो इक्वेशन पढ़ रहे हैं तो x प्लस फाइव हमें पता है कि किसकी एज ज्यादा है, किसकी एज ज्यादा है यहाँ पे आप जानते हैं एज किसकी ज्यादा है, एज आपके पास जैकब की ज्यादा है। किसकी एज ज्यादा है यहाँ पे आपकी, जैकब की एज ज्यादा है। तो हम इक्वल करने के लिए किसकी एज में मल्टीप्लाई करेंगे, उसके सन की एज में मल्टीप्लाई करेंगे। उसके सन की एज में हमने मल्टीप्लाई कर दिया थ्री से, क्यों थ्री टाइम्स है। Okay, x plus five equal to three y plus fifteen, three y plus fifteen. Clear. तो देखिए यहाँ पे भी हम x निकाल लेते हैं, three y plus fifteen minus five. तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, three y minus plus ten, three y plus ten आपके पास है वैल्यू ऑफ x आ गया। इसे आप मान लीजिए फर्स्ट इक्वेशन, इसे क्या मान लीजिए आप लोग, इसे मानिए फर्स्ट इक्वेशन। क्लियर, कोई डाउट? अब देखिए आगे बोला गया फाइव ईयर एगो, ठीक है। अब आपसे बोला गया फाइव ईयर एगो, पांच साल पहले। अब पांच साल पहले की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, पांच साल पहले की। तो प्रेजेंट में पांच साल पहले जाएंगे तो हम एज ऑफ जैकब, जैकब की एज क्या हो जाएगी बेटा, जैकब की एज हो जाएगी एक्स माइनस फाइव ईयर, पांच साल छोटा हो जाएगा। और एज ऑफ his सन, उसके सन की एज क्या हो जाएगी आपकी, y minus five year. Clear है, जैकब की एज होगी एक्स माइनस फाइव ईयर और सन की एज कितनी होगी बेटा, वाई माइनस फाइव ईयर। कोई दिक्कत यहां तक, ठीक है। आगे देखिए, Jacob age was seven times that of his son. Jacob की एज जो है, ठीक है, जो जैकब की एज है वो सेवन टाइम्स है उसके सन के, उसके सन के सेवन टाइम्स रह गई, ठीक है। जो जैकब की एज है अपने सन से कितनी है, सेवन टाइम्स। तो देखिए बेटा यहाँ पे भी जैकब बड़ा ही होगा, because Jacob वहां पे क्या है, एज अ यहाँ पे आपका फादर है तो उसकी एज बड़ी होगी और सन की छोटी होगी। तो हमने क्या मल्टीप्लाई किसमें करना है, we always multiply ना स्मॉल वैल्यू, जो स्मॉल इंटीजर्स होगा उसमें मल्टीप्लाई करेंगे ताकि हमारे पास वैल्यू को हम इक्वल कर सके। क्या कर सके हम यहाँ पे, इक्वल कर सके। क्लियर है। तो देखिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ पे, x minus five, x minus five equal to seven minus y thirty five, seven y five seven five जा थर्टी फाइव। तो देखिए x equal to seven y minus thirty five plus five, तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी? Seven y minus thirty, seven y minus thirty. ये आपके पास क्या आ गई बेटा? आपकी इक्वेशन नंबर टू आ गई, इक्वेशन नंबर टू आ गई। अब देखिए अब आपकी मर्जी है, आप एन वन की वैल्यू को टू में पुट करिए, टू की वैल्यू को वन में पुट करिए, आपका मन है जैसे आप करना चाहते हैं। Put, put, uh, equation one in equation two, put equation one in equation two, equation one को इक्वेशन टू में पुट करते हैं। एक्स की वैल्यू कितनी है आपकी? Three y plus ten equal to seven y minus thirty. तो देखिए बेटा कितना हो जाएगा? Three y plus ten, okay. तो अब देखिए हम थर्टी को इधर ले आते हैं, प्लस थर्टी हो जाएगा आपका सेवन वाई। थ्री वाई को साइड ले जाएँगे, थर्टी टेन फोर्टी और seven y minus three y, forty equal to कितना हो जाएगा? फोर वाई, और वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी? टेन। वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी? टेन। समझ आ गई बात आपको? वाई की वैल्यू आपकी कितनी हो गई है? वाई की वैल्यू आपकी आ गई है टेन। क्लियर? अब देखिए पुट वाई इन इक्वेशन, जिसमें आपका मन करे उसमें पुट कर लीजिए। पिछली बार हमने वन में पुट किया, अब हम टू में पुट कर लेते हैं। इक्वेशन टू में पुट कर लेते हैं। तो इक्वेशन टू में पुट करेंगे, इक्वेशन टू है क्या पहले नोट करिए, seven y minus thirty, x equal to seven y minus thirty, ये हमारी इक्वेशन टू है। क्या है हमारे पास बेटा? ये हमारी इक्वेशन टू है। तो इसको करते हैं हम, देखिए यहाँ पे अब आपका एक्स आ जाएगा, x equal to seven, y की वैल्यू क्या है हमारे पास? टेन, वाई की वैल्यू कितनी है? टेन माइनस थर्टी, तो आपके पास कितना हो जाएगा? X equal to seventy minus thirty, क्या आ जाएगा? सेवेंटी माइनस थर्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा आपकी? फोर्टी, तो एक्स की वैल्यू फोर्टी आ गई। क्लियर है? अब यहाँ पे देखिए हम तो एक्स क्या था हमारे पास? एक्स था आपकी जैकब की एज, वाई क्या था उसके सन की एज। तो लिखेंगे now, now age of, now age of Jacob, now age of Jacob, कौन सी एज? अब यहाँ पे प्रेजेंट एज है, कौन सी एज है बेटा ये? प्रेजेंट एज ऑफ जैकब कितनी हो गई आपकी? फोर्टी ईयर का जैकब है। And present age of, present age of his son, ठीक है, उसके सन की जो एज है आपकी कितनी हो गई? टेन ईयर हो गई, टेन ईयर उसकी एज आ गई। समझ आ गई बात? तो देखिए इसको दोबारा रिव्यू करते हैं, इसके बाद कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या लिखा हुआ है बेटा, यहाँ पे प्रेजेंट एज ऑफ जैकब, जैकब की प्रेजेंट एज कितनी है हमारे पास, हमने लेट कर ली एक्स एंड वाई ईयर। क्या लेट किया हम लोगों ने? एक्स एंड वाई ईयर। अब देखिए पांच साल बाद क्वेश्चन में बोला गया था पांच साल बाद जैकब की एज अपने सन से तीन गुनी हो जाएगी, अपने सन से कितनी हो जाएगी? थ्री टाइम्स हो जाएगी। तो हमने क्या लिखा, दोनों को पांच साल बाद एज निकाली। सबसे पहले पांच साल बाद दोनों की एज निकाली, तो दोनों की एज पांच साल बाद क्या होगी? X plus five and Y plus five year. कोई दिक्कत यहां तक? दोनों की पांच साल बाद एज निकल गई। Now x plus five three times of y plus five, देखिए x plus five three y plus fifteen.
X equal to three y plus fifteen minus five. X की वैल्यू कितनी आ गई बेटा? Three y plus ten. X की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? Three Y plus ten. अब देखिए फाइव ईयर है, पाँच साल पहले, पाँच साल पहले की बात कर रहा है, पाँच साल पहले क्या था? एज उसकी सेवन टाइम्स। तो देखिए एज ऑफ जैकब कितनी होगी? एक्स माइनस फाइव, पाँच साल पहले। देखो प्रेजेंट में पाँच साल पीछे की बात करते हैं हम। And age of his son, उसके सन की एज कितनी आ गई? वाई माइनस फाइव। क्लियर है? जैकब की एज एक्स माइनस फाइव, सन की age y minus five. X minus five equal to seven times of y minus five. Clear है? तो आप देखिए x minus five, seven y minus thirty five, तो x equal to seven y minus thirty five plus five, तो एक्स की वैल्यू कितनी है? Seven y minus thirty. X की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन वाई माइनस थर्टी। ये इक्वेशन टू हो गई। अब हमने क्या किया बेटा, वन और टू में दोनों एक्स निकले पड़े हैं, तो आपका मन करता है तो आप क्या करिए, दोनों इक्वेशन में से किसी की वैल्यू को किसमें पुट कर लीजिए। देखिए हमने क्या करा, वन की वैल्यू को टू में पुट कर लिया, तो एक्स की वैल्यू जो थ्री वाई प्लस टेन थी उसको यहाँ पुट कर दिया, तो three y plus ten equal to seven y minus thirty. Three y plus ten, ये थर्टी इधर आ गया, सेवन वाई उधर चला गया, तो seven forty equal to seven y minus three y, forty equal to seven y minus three y आ गया। तो फोर्टी इक्वल टू फोर आपका वाई की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, वाई की वैल्यू आपकी टेन आ गई। Put y in equation two, equation two में हमने पुट किया तो हमने we get solving, by solving we get x forty, x की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, फोर्टी आ गई। तो now present age of Jacob, Jacob की प्रेजेंट एज फोर्टी ईयर हो गई, present age of his son, ठीक है, प्रेजेंट एज ऑफ, सॉरी यहाँ पे जैकब लिख दिया मैंने, present age of his son, उसके सन की एज कितनी हो गई आपकी, टेन ईयर आ गई। क्या आ गई, टेन ईयर। तो अब देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसको ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप ध्यान रखोगे हमेशा, कि आपके पास जब भी बेटा, जब भी आपके पास एज प्रॉब्लम आए, जब भी आपके पास एज प्रॉब्लम आए, या आपकी एज प्रॉब्लम बोलते हैं इसे, ठीक है, तो जब भी एज प्रॉब्लम आए इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन में आपने इस चीज का हमेशा ध्यान देना है कि आपके पास जिस भी एज, जिसकी भी एज ज्यादा होगी, जिसकी भी एज क्या होगी बेटा, मिलेट कर लेते हैं, किसी के फादर की एज ट्वेंटी है और सन की एज आपके पास फाइव है। अब मैंने कह दिया एज ऑफ फादर, हमने कहा age of father, age of father is four times of his son, four times of his son कितनी है, उसके सन से चार गुनी है, four time of his son. तो ध्यान रखना बेटा, यहाँ पे हम हमेशा उस वैल्यू में मल्टीप्लाई करते हैं जो हमेशा छोटा होता है। हमें पता है कि यहाँ पे एज ऑफ फादर, फादर की एज फोर टाइम्स है, ठीक है, फादर की एज कितनी है, फोर टाइम्स है, ऑलरेडी फादर बड़े हैं तो हम मल्टीप्लाई किसमें करिए, सन में। तो फादर की एज क्या है, father equal to four times of son. तो देखिए फादर की एज कितनी है, ट्वेंटी, और सन की एज भी कितनी हो जाएगी, four into five equal to twenty. तो इक्वेशन का मीन्स ही यही होता है, इस इक्वली रिप्रेजेंट करता है कि दोनों साइड की वैल्यू हमारे पास क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, दोनों साइड की वैल्यू क्या होनी चाहिए हमारे पास, इक्वल होनी चाहिए। ओके, तो देखिए बेटा इसे आप नोट कर लीजिए, दो क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। इसी के साथ ही आपकी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री कंप्लीट हो गई है। बाय एक्सरसाइज के बाद या आपके इस चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद आपको कुछ एडिशनल क्वेश्चन भी कराऊँगा, ताकि जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस चीज का आपने ध्यान रखना है, सीबीएसई, एचबीएसई जिससे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्वेश्चंस को करते जाइए, क्वेश्चन को समझते जाइए। आगे आपके अगर एनटीएससी कोई भी एग्जाम आप देते हैं तो उसके लिए भी काफी हेल्पफुल होते हैं आपके, जो हमें आपको समझाया है। ओके, तो आशा करता हूँ तो आपको सबको ये समझ आया होगा और आप लोग इस सेशन को काफी इंजॉय किया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। Okay, thank you, have a nice day.